Good morning all, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो चलो फिर देखते हैं क्या है आज के लिए एंजल गाइडेंस, क्या है आपके एंजल्स, आपके एंसेस्टर्स आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। तो चलो फिर देखते हैं। ओके, प्लीज़ गाइड कीजिए universe, angels, ancestors, please guide कीजिए, प्लीज़ गाइड कीजिए angels. Okay, so 4 of Gabriel का कार्ड है यहाँ पे, वेरी नाइस। ठीक है, 3 ऑफ एरियल का कार्ड है एंड है मेरे पास लास्ट कार्ड। लास्ट कार्ड मैं निकाल रही हूँ आपके लिए। यहाँ पे 3 कार्ड्स आ गए। ओके, सो लास्ट कार्ड है मेरे पास 10 ऑफ एरियल का card. Bottom of the deck है the empress. Wow. सो आज की जो है यहाँ पे सबसे पहले मैं एम्प्रेस कार्ड देखूंगी क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत सा कार्ड है और I think ये आपकी रीडिंग में पहली बार आया है। मतलब कि जब से मैं एंजल गाइडेंस कर रही हूँ ये आज पहली बार आया है मेरे पास। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं इसको एक्सप्लेन करूँगी आपको। तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि देखो आपका जो टाइम है, अभी का जो टाइम है, ठीक है, ये टाइम बहुत ही इम्पॉर्टेंट है आपके लिए। आपके लिए जो है ना ये टाइम एक कह सकते हैं ना कि खुशियों से भरा आपका जो सपना है, ठीक है, वो पूरा होने का टाइम है ये। एकदम से सपना जो आपने देखा है, जो आपने अपने बच्चों का सपना देखा है, हो सकता है बहुत सारे मेरे व्यूअर्स ऐसे हैं जो बच्चों का सपना देख रहे थे, लेकिन क्या होता था किसी वजह से जो है ना उनकी प्रेगनेंसी नहीं रुक पाती थी। तो यहाँ पे मुझे नज़र आता है कि अब वो चीज़ें जो है ना कंप्लीट होने वाली है। सो प्रेगनेंसी से रिलेटेड यहाँ पे मुझे नज़र आ रही हैं चीज़ें सबसे पहले, क्योंकि यहाँ पे एक माता है, ठीक है, यानी कि माता मतलब कि माँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना एंजल्स बता रही हैं कि आपके यहाँ पे आपके घर में कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है। अगर आपकी वाइफ है, भाभी है, जिनको बच्चे का इंतज़ार है, ठीक है, तो यहाँ पे जो है ना एक खुशखबरी मुझे मिलते हुए नज़र आ रही है। दिख रहा है कि हाँ चेंजेस आने वाले हैं। <laughs> वाह, बहुत ही खूबसूरत सा चेंज है। और ये जो टाइम है आपका, काफ़ी टाइम से अगर आप प्लानिंग कर रहे थे, ठीक है, अब ये टाइम आ गया है कि आप जो है ना इसके बारे में सोचो, ठीक। और क्या है कि आपकी लाइफ में कुछ लग्जरियस आने वाला है, मतलब कि एकदम से लगेगा कि हाँ आपकी खुशियों का दरवाज़ा खुल गया है। चाहे आपकी लव लाइफ हो, प्रोफेशनल हो, करियर हो या फिर आपकी हेल्थ हो, हर चीज़ में जो है ना इम्प्रूवमेंट मुझे नज़र आ रही है। बहुत ही खूबसूरत सा कार्ड है ये। तो यहाँ पे बात करते हैं इन सारे कार्ड्स की। तो सबसे पहले फोर ऑफ गैब्रियल है। यहाँ पे मुझे नज़र आता है कि फोर ऑफ गैब्रियल, ये जो टाइम है, देखो ये भी टाइम मुझे बता रहा है कि आपका जो टाइम है ये सेलिब्रेशन करने का टाइम है, क्योंकि यहाँ पे आ रही है आपके लाइफ में खुशियाँ, अबंडेंस है ना, प्रॉस्पेरिटी। यहाँ पे क्या है कि चीज़ें जो है ना, मुझे लगता है कि आपने लाइफ में, आपने अपने पास्ट में बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क किया है, बहुत मेहनत की है किसी चीज़ को पाने के लिए, उसमें सक्सेस के लिए आपने पूरा अपनी जी जान लगा दिया है, तब जाके आपको जो है ना ये जो टाइम है ये मिला है। जो अभी का वक्त है वो अब आपकी लाइफ में आ रहा है, यानी कि आपकी लाइफ में खुशियाँ, आपकी लाइफ में अबंडेंस, ये सब जो है ना मुझे नज़र आ रही हैं चीज़ें। ठीक, यहाँ पे क्या है कि आपके ऊपर जो बर्डन है, आपको जो चीज़ें परेशान कर रही हैं, ठीक है, उससे आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे जो कार्ड्स है वो बताते हैं कि वो बर्डन लेकर चलोगे ना कुछ नहीं मिलने वाला है। छोड़ो उस बर्डन को, पास्ट को वहीं पे छोड़ो और यहाँ पे प्रेजेंट और फ्यूचर देखो। ठीक है, पास्ट में जो हुआ सो हुआ, उसको तो हम बदल नहीं सकते, लेकिन प्रेजेंट और फ्यूचर इसको हम बदल सकते हैं। तो आपके हाथ में क्या है कि आपको कहा जा रहा है कि आप जो है यहाँ पे आपने जो मेहनत की है उसी के बलबूते पे जो है ना आपको यहाँ पे सक्सेस मिलने वाली है, आपकी लाइफ में यहाँ पे चेंजेस आने वाले हैं। ओके, सो यहाँ पे सेकेंड कार्ड मेरे पास है थ्री ऑफ एरियल का कार्ड, जो कि मुझे बता रहा है कि देखो आपके पास चॉइसेस हैं। मुझे पता है कि आप बहुत सारे लोग जो है ना दो लोगों में कंफ्यूज हो रहे हैं, ठीक है, लव लाइफ को लेकर के दो लोगों में कंफ्यूज हो रहे हैं यहाँ पे। और यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है जैसे कि आप अपने ऑफिस में, अपने जॉब में, जहाँ भी हो, ठीक है, वहाँ पे लोग आपसे जेलस हो रहे हैं, ठीक है, आपके सक्सेस, आपके वर्क की वजह से। आप लोगों के साथ रिश्ते बहुत अच्छे से तरीके से बना लेते हो, जिससे लोग आपसे बहुत जलते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि उन पे ध्यान ना दे करके आप अपने करियर पे फोकस करो, ठीक है। लोगों पे ध्यान दे करके मतलब कि उनकी जेलसी और ये सब के पीछे पड़ के आप अपना टाइम वेस्ट मत करो, क्योंकि वो जलेंगे। आपके अंदर वो कैपेसिटी है, वो पावर है जिससे आप दूसरों को जो है ना, दूसरों के अंदर वो जेलसी पैदा कर सकते हो। तो यहाँ पे कार्ड्स यही बताते हैं कि आपको जो है आप जो है ना, आप देख लो कि आपको क्या पसंद है, ठीक है, आपको क्या चाहिए आपकी लाइफ में, है ना। तो यहाँ पे कार्ड्स क्लियरली बताते हैं कि आपको चूज़ करना होगा, ठीक है, चूज़ करके आगे बढ़ना ही होगा। ओके, सो यहाँ पे अगले कार्ड की मैं बात करती हूँ तो अगला कार्ड भी मेरे पास आया है 10 ऑफ एरियल का कार्ड, जो कि बता रहा है कि बहुत ही बड़ी सी सक्सेस मिलने वाली है आपको, ठीक है, बहुत बड़ा सक्सेस। हो सकता है कि कोई नया प्रपोजल मिल जाए आपको, हो सकता है कि कुछ नया फाइनेंशियली सक्सेस मिल जाए आपको। एक तरीके से देखा जाए तो काफ़ी टाइम के बाद आप एक बहुत अच्छे पर्सन, मतलब कि बहुत अच्छी जो है ना आपकी लाइफ में चेंजेस आने वाले हैं, पॉजिटिव चेंजेस, मनी वाइज तो, फाइनेंशियली वाइज तो बहुत ज़्यादा, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। मुझे नज़र आता है कि आपकी लाइफ में एक बड़ा एक प्रोजेक्ट आएगा या फिर कुछ ऐसा आएगा जहाँ से मनी से रिलेटेड जो है ना चीज़ें यहाँ पे नज़र आ रही हैं मुझे। पैसे से रिलेटेड किसी को पैसे उधार दिए थे तो हो सकता है कि वो पैसे मिल जाए आपको, क्योंकि मुझे मिलते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको मैं देख रही हूँ कि आप अपनी फैमिली में जो है ना, फैमिली में भी टाइम स्पेंड कर रहे हो और फैमिली को टाइम नहीं दे रहे थे तो अब जो है ना अब देना शुरू करो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं, एंजल्स बता रहे हैं कि आपको फैमिली को भी टाइम देना है। और ऐसा नहीं है कि अमीर बनने के बाद से आपके लाइफ में अगर आपको सक्सेस मिल रही है तो अपनी फैमिली को, अपने फ्रेंड्स को भूल जाए, ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि बुरे वक्त में भी वो हमारे साथ होते हैं और अच्छे वक्त में भी वो हमारे साथ होंगे तो अच्छा होगा, ठीक है। तो यही है कि अच्छे वक्त में किसी को भूलना नहीं चाहिए और बुरे वक्त में जो आपको भूल जाए वो आपका अपना नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना चाहिए, ठीक। सो ये है आज की एंजल गाइडेंस आप सबके लिए। मिलते हैं अगली रीडिंग में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.